हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है shiksha dev में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि आ की मात्रा से शब्द कैसे बनाए जाते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा देखिए और इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आ की मात्रा से शब्द बनाने के लिए सबसे पहले हमें जानना होगा कि आ की मात्रा दिखती कैसे है। देखिए दोस्तों, आ, आ की मात्रा कैसी होती है? इस तरीके से। ये क्या होती है? आ की मात्रा। अब मैं इसी मात्रा की सहायता से शब्दों का निर्माण करूंगी। चलिए इसको थोड़ा सा और समझ लेते हैं। देखिए, क, क पे अगर मैंने आ की मात्रा लगाई तो उसको मैं कैसे पढ़ूंगी? का। खा पे आ की मात्रा लगाऊंगी तो उसे हम कैसे पढ़ेंगे? खा। बच्चों, ये आ की मात्रा है। ये क्या है? आ की मात्रा। ग, ग पे मैंने आ की मात्रा लगाई तो क्या हो गया? गा। घ, घ पे मैंने आ की मात्रा लगाई तो क्या हो, हो गया? ये इस तरीके से घ। इस तरीके से आपने देखा ये क्या है? आ की मात्रा। आ की मात्रा में मैंने कैसा उच्चारण किया? क। क पे आ की मात्रा लगाई तो क्या हो गया? का। ख, ख पे आ की मात्रा लगाई तो खा। ग, ग पे आ की मात्रा लग गई तो ग। घ, घ पे आ की मात्रा लगा दी तो घ। देखिए इस तरीके से मैंने पूरी आ की बारहखड़ी लिखी है। क से लेके ज्ञा तक मैंने सभी पे आ की मात्रा लगाई है। आप भी इसका दो से तीन बार अभ्यास करें जिससे आपका आ की मात्रा का उच्चारण एकदम से क्लियर हो जाएगा और इसको लिखने का भी अभ्यास ज़रूर कीजिए। अब हम थोड़ा पिक्चर्स देखते हुए शब्दों का निर्माण करते हैं। ये किस चीज़ की पिक्चर दिखाई दे रही है? बादल। किसकी पिक्चर है ये? बादल। अब हम इधर लिखेंगे बादल। देखिए दोस्तों, बा द ल, बा पे किसकी मात्रा लगी है? आ की। द ल, बादल। ये किसका पिक्चर है? बादल। अब हम आगे देखते हैं ये किसकी पिक्चर दिखाई दे रही है हमें? आम की। आम।
आ, म। किसकी पिक्चर है? आ, म। तारा। अब देखिए इसमें ता अरा ये दो वर्णों से मिलकर बना है, दोनों में आ की मात्रा का उच्चारण आ रहा है। ता, रा, तारा। ये देखिए दोनों में आ का उच्चारण आ रहा था, इसीलिए मैंने दोनों में किसकी मात्रा लगाई है? आ की। ता, रा, तारा। ये किसकी पिक्चर है? तारा। गाजर। ये किसकी पिक्चर है बच्चों? गाजर। तो इसमें गा पे आ का उच्चारण आ रहा था, इसीलिए मैंने गा पे किसकी मात्रा लगाई? आ की। गा, ज, र, गाजर। ताला। ताला दो वर्ण वाला शब्द है। ता, ला, ताला। दोनों में किसका उच्चारण आ रहा है? आ का। ये किसकी पिक्चर है? ताला। इससे पहले आपने देखा गाजर। गाजर कितने वर्ण वाला शब्द है? तीन वर्ण वाला शब्द है। इसमें पहले वर्ण में किसका उच्चारण आ रहा है? आ की मात्रा का। और इससे पहले भी हमने देखा था बादल भी तीन वर्ण वाला शब्द है, इस पे भी पहले वर्ण में किसका उच्चारण आ रहा था? आ का। बा, द, ल, बादल। अब देखिए किसकी पिक्चर दिखाई दे रही है? छाता। छाता। एक बार जरूर ध्यान दीजिए, बच्चों को कलरफुल पिक्चर्स के थ्रू बहुत जल्दी से समझ में आता है। वो पिक्चर्स को देखते हैं, उनके कलर्स को देखते हैं, उसके बाद वो शब्द निर्माण करने की कोशिश करते हैं। जैसे छाता है, छा और ता, यहाँ पे दो वर्ण है, दोनों में किसकी मात्रा का उच्चारण आ रहा है? छा, ता, दोनों में आ की मात्रा का उच्चारण आ रहा है। और साथ में ये भी बताइए, ये दो वर्ण वाले शब्द हैं, दोनों में आ की मात्रा का उच्चारण आ रहा है। अब मुझे हाथ की पिक्चर दिखाई दे रही है। हाथ, हाथ, हाथ। अब देखिए दोस्तों, ये है एक, दो, तीन, चार वर्ण वाला शब्द आ गया। ये किसकी पिक्चर है? टमाटर। धीरे धीरे से हम इसका उच्चारण करेंगे। ट, मा, ट, र, ट, मा, ट, र, टमाटर। हरी हरी घास दिखाई दे रही है। घा, घा पे आ की मात्रा, घास, घास। और ये है आठ, आठ, आठ। इस तरीके से बच्चों को पिक्चर की सहायता से जरूर समझाएं और उनको इस तरीके से बहुत जल्दी समझ में भी आ जाता है। चलिए दोस्तों, अभी हमने पिक्चर की सहायता से शब्दों का निर्माण करा। अब हम थोड़ा सा शब्दों का अभ्यास और कर लेते हैं। मा, ला, दोनों में किसकी मात्रा दिखाई दे रही है? आ की मात्रा। माला।
ताला। देखिए, अगर आप कभी भी बच्चों को शब्द निर्माण करना सिखाते हैं तो तुकान शब्दों का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, इससे उनको जल्दी समझ में आता है। जैसे माला, ताला, चा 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 पे भी आ की मात्रा और फिर चा पे भी आ की मात्रा, चा चा, मामा, रात, बात। रात और बात ये दोनों तुकान शब्द हैं जिनको हम आ, मिलते जुलते शब्द भी कहते हैं। बच्चे इसको पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं। तो अभी हमने देखा ये वृक्ष है और इसने किनको लेके आया है? दो वर्ण वाले शब्दों को, जो कि आ की मात्रा समझाते हैं हमें। माला, ताला, रात, बात, चाचा, मामा। अब हम आ की मात्रा से बने हुए तीन वर्ण वाले शब्दों का अभ्यास करेंगे। म कान, म कान, आ धार, आधार, पा, पा पे आ की मात्रा, पालक, बादल, सागर, मकान, आधार, पालक, बादल, सागर। अब है आ की मात्रा से बने हुए चार वर्ण, एक दो तीन चार, चार वर्ण वाले शब्दों का अभ्यास करेंगे हम। आ, स, मान, आसमान, बल, बलवान। आप इनको तोड़ तोड़ कर भी पढ़ सकते हैं। बल, बलवान, बलवान। देखिए आसमान दोबारा से लिखा गया है। खान, खान, दान, खानदान। इस तरीके से आपने देखा कि हमने आ की मात्रा के शब्दों का अभ्यास कैसे किया। पहले बच्चों को इस तरीके से आ की मात्रा पहचानना सिखाइए। जब उनको आ की मात्रा पहचानना आ जाएगा, फिर आ की मात्रा को किस तरीके से वर्णों में लगाया जाता है ये आप उनको सिखाएंगे। ये आपका फर्स्ट स्टेप होता है। ये देखिए, उसके बाद आप बच्चों पे आ की मात्रा का उच्चारण करने के लिए इस तरीके से आप चार्ट बना सकते हैं। ये आपका सेकंड स्टेप होता है। आप तीसरे स्टेप में बच्चों को पिक्चर्स की हेल्प से उनको लिखना सिखाते हैं तथा आ की मात्रा का उच्चारण भी कराते हैं। और अंत में बिना किसी चित्र के, बिना किसी चार्ट के आप बच्चों को आ की मात्रा के दो वर्ण, फिर तीन वर्ण और लास्ट में चार वर्ण वाले शब्दों का अभ्यास कराते हैं। उनको बार बार इनको बोलना और तथा उच्चारण।